Welcome student my YouTube channel science MKS. Student subscribe कीजिए SCIENCE MKS चैनल को और पाते रहिए नीट, नर्सिंग, पैरामेडिकल, फार्मेसी की latest update time to time. So student फिलहाल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BS nursing old question paper के बारे में, जिसका हम क्वेश्चन आंसर को सोल्व करने वाले हैं बारीकी से। तो आपको अच्छे से समझना है, अच्छे से ध्यान देना है, तो क्योंकि बहुत सारे जो क्वेश्चन है रिपीटेड हो जाते हैं पिछले साल के question pepper में से। तो चले स्टूडेंट शुरू करते हैं, वन बाय वन करके सोल्व कर लेते हैं जूलॉजी का पेपर। इसके बाद हम बॉटनी, Physics, Chemistry इन सभी का भी सोल्व करेंगे, ठीक है। सो स्टूडेंट अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर ले ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे मेडिकल फील्ड से रिलेटेड। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा दिवस प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है? Which of the following day in observe on eleventh July every years. आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, विश्व महिला दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस या फिर विश्व पर्यावरण दिवस। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। स्टूडेंट अपने माइंड में वन ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए इन चारों में से, चाहे वो गलत हो या फिर सही हो, ठीक है ना। इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी, ठीक है। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन होगा विश्व जनसंख्या दिवस। हमेशा 11 जुलाई को मनाया जाता है, आपको पता हुआ होना चाहिए। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है, इस प्रकार से डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन ना पूछ के। तो जितना हो सके इजी क्वेश्चन पे भी आपको फोकस करना है, ठीक है। और ये याद रखना है क्योंकि रिपीटेड भी हो सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस। तो प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। तो हमारा राइट ऑप्शन 2 हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि द्विपद नामपत्ति की प्रणाली किसके द्वारा दी गई थी? The system of binomial nomenclature was giving by. आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं स्टूडेंट। द्विपद नामपत्ति की प्रणाली किसके द्वारा दी गई थी? कार्ल लीनियस, स्ट्रिकलैंड, हेक्सले या फिर चार्ल्स डार्विन। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा कार्ल लीनियस, यानी कि कार्ल लीनियस ने द्विपद नामपत्ति की प्रणाली दी गई थी उसके थ्रू, ठीक है ना। तो आपको ये याद रखने, डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। और हाँ स्टूडेंट अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लो, ठीक है। और प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं करवा ही रहा हूँ, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। और ये ओल्ड question pepper भी मैं सोल्व करवा रहा हूँ, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the karyotype of genetic disorder which exhibit gynaecomastia, यानी कि अनुवांशिक विकार का कैरियोटाइप जो गायनेकोमेस्टिया को प्रदर्शित करता है। स्टूडेंट कब होता है गायनेकोमेस्टिया? ये कंडीशंस दी हुई है चार, forty four plus X double Y, ठीक है, या फिर forty four plus X X Y, या फिर थर्ड में दिया हुआ है forty four plus X X X triple X and four में दिया हुआ है कि forty four plus X X Y Y. बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। अगर आपको पता होगा गायनेकोमेस्टिया के बारे में तो आप अवश्य इसको कर सकते हो। स्टूडेंट गायनेकोमेस्टिया तो आप जानते होंगे कि जो मेल होते हैं, पुरुष की जो चेस्ट होता है ना, उनका चेस्ट फीमेल के ब्रेस्ट की तरह डेवलपमेंट हो जाता है। इस कंडीशन को गायनेकोमेस्टिया बोलते हैं, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, मेल का चेस्ट बिल्कुल ब्रेस्ट जैसा हो जाता है फीमेल के ब्रेस्ट जैसा, तो इस कंडीशन को बोलते हैं गायनेकोमेस्टिया। और एक कब होता है आपको अगर पढ़ा होगा तो ये होता है स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं ये एक एक्स क्रोमोसोम की अधिकता से होता है। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन होगा forty four plus X X Y, यानी कि ऑप्शन टू हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एक एक्स क्रोमोसोम अधिक हो गया इसलिए। अब आपको सारी कंडीशन पता होना चाहिए कि एक वाई अधिक हो गया तो फिर क्या होगा, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आपको पता हुआ होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बहुत ही ईजी है। The tissue that is found below the skin and store fat is, ऊतक जो त्वचा के नीचे पाया जाता है और वसा को संग्रहित करता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है। इस प्रकार के क्वेश्चन आता है स्टूडेंट, आप जैसा कि देख सकते हो। इजी क्वेश्चन, हार्ड भी आएंगे अभी, टेंशन ना लो। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, epithelium tissue and areolar tissue, या फिर एडिपोज टिश्यू, या फिर मस्कुलर टिश्यू, जिसको आप पेशी ऊतक भी बोलते हैं। चार ऑप्शन आपके साथ में दिए हुए हैं। ऑप्शन आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिए जाएंगे, ठीक है, डोंट वरी। आपको जो भी अच्छी लैंग्वेज अच्छे समझ में आती है उसका आप यूज कर सकते हो। चार ऑप्शन दिए हुए, कोई भी वन ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा थर्ड, यानी कि एडिपोज टिश्यू, वसा ऊतक हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। हमारी जो स्किन है उसके नीचे पाया जाता है, ठीक है ना। ऊतक जो त्वचा के नीचे पाया जाता है, वसा को संग्रहित करता है, वह है वसा ऊतक, ठीक है स्टूडेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which of the following is not a characteristic of chordates. निम्नलिखित में से कौन रज्जु की, की विशेषता नहीं है, यानी कि स्टूडेंट आपको थ्री तो चूज करना है जिसमें रज्जु की विशेषता है और वन है जिसमें वो विशेषता नहीं है उसकी, यानी कि आपको रज्जुकी की पूरा पता हुआ होना चाहिए ताकि आप इसको हल कर सको, ठीक है ना। कॉर्डेट्स के बारे में मालूम होना चाहिए तभी आप इसको कर सकोगे। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, तीन तो मैच कर जाएंगे बट एक है जो मैच नहीं करेगा वो हमको सिलेक्ट करना है। Option first post anal tail present, second है हमारा हार्ट is ventral, third है हमारा वेंट्रल सेंट्रल नर्वस सिस्टम और फोर्थ है हमारा नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। रज्जुकी की विशेषता नहीं है। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी कि वेंट्रल सेंट्रल नर्वस सिस्टम, उधर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, क्योंकि आपको पता है कि हेड इज वेंट्रल होता है, इसमें पोस्ट एनल टेल प्रेजेंट होती है, इसमें नोटोकॉर्ड होता है, ठीक है ना। तो अदर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र ये इसकी विशेषता नहीं है, तो थर्ड हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा statistical study of population is called, जनसंख्या के सांख्यिकी अध्ययन को क्या कहा जाता है। ठीक है, आपको पता होगा तो इजीली आप इसको सोल्व कर सकते हो। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए, बायोग्राफी, साइकोबायोलॉजी, कैलीग्राफी या फिर डेमोग्राफी। सिंपल सा क्वेश्चन है कि जनसंख्या के अध्ययन को हर बच्चा जानता है कि डेमोग्राफी कहा जाता है। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर, डेमोग्राफी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा emphysema is a chronic disease that affect that. वातस्फीत एक पुरानी बीमारी है जो प्रभावित करती है, किसको प्रभावित करती है? लंग्स को, हार्ट को, स्टोमक को या फिर लीवर को। सीधा सा क्वेश्चन है स्टूडेंट, बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा फर्स्ट लंग, फेफड़े, यानी कि वातस्फीत किसको इफेक्ट करती है? फेफड़े को इफेक्ट करती है, लंग्स को, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two genetically different organism show similar adaptation due to. दो अनुवांशिक रूप से भिन्न जीव निम्न में से किसके कारण अनुरूप अनुकूलन दिखाई देते, समान अनुकूलन दिखाई देते, बताइए। आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, म्यूटेशन, क्यूबुलेशन, कन्वर्जेंट एवोल्यूशन या फिर डाइवर्जेंट एवोल्यूशन, उत्परिवर्तन, सहविकास, अभिसारी विकास या फिर अपसारी विकास। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा थर्ड, कन्वर्जन एवोल्यूशन, यानी कि अभिसारी विकास हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है म्यूटेशन वाला स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, उत्परिवर्तन वाला, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a drug addict exhibit which of the following withdrawal symptom. एक ड्रग एडिक्ट नशे का आदि निम्नलिखित में से किस प्रकार के विनिर्वर्तन लक्षण को दर्शाता है? ठीक है, आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उपयुक्त सभी, या फिर केवल कंपन, या फिर केवल मतली और पसीना, या फिर केवल तनाव। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? अगर आपको नहीं भी आ रहा है फिर भी आपके माइंड में वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। बाद में जब मैं इसका आंसर बताऊंगा तो आप कंपैरिजन कर लेना कि वो सही था या फिर गलत था, इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी और आपको याद भी रहेगा। ठीक है ना। I hope आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा स्टूडेंट। इसका राइट ऑप्शन होगा उपयुक्त सभी, यानी कि इसमें तीनों सही है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the placenta has endocrine function and produce several hormone, which of the following is produced in the later phase of pregnancy. Placenta का अंतःस्रावी कार्य होता है और यह कई हार्मोन पैदा करता है। निम्नलिखित में से कौन गर्भावस्था के पश्च चरण में उत्पन्न होता है? कौन सा हार्मोन बताइए स्टूडेंट। आपके सामने चार ऑप्शन है, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, या फिर रिलैक्सिन, या फिर ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। बताइए, पश्च चरण की पूछ रहा है, थोड़ा सा ध्यान रखना है कि स्टेज कौन सी पूछी हुई है यहाँ पे। ठीक है ना। I hope student आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा रिलैक्सिन। ठीक है, पश्च चरण में रिलैक्सिन हार्मोन रिलीज होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, peptic cell in the gastric gland secrete. Gastric ग्रंथियों में पेप्टिक सेल स्रावित करती है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए, इंट्रिंसिक फैक्टर, म्यूकस, एचसीएल या फिर पेप्सिनोजन। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है? I hope आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा पेप्सिनोजन, यानी कि ऑप्शन फोर हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपने पढ़ा होगा डाइजेशन सिस्टम तो इजीली इसको कर सकोगे। ठीक है ना, अगर नहीं पढ़ा होगा तो आपको दिक्कत हो सकती है। और हाँ स्टूडेंट, अगर आपको पीडीएफ चाहिए इसका तो आप कमेंट कर सकते हो, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे मैं उतना ही जल्दी इसका पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और ये इसमें दिमाग लगाने वाली भी बात है। ठीक है ना, वो है कि Plasmodium required to host to complete its life cycle, in which host does the Gamete production take place. Plasmodium को अपने जीवन चक्र को पूरा करने के लिए दो मेजबानों की आवश्यकता होती है। युग्मक उत्पादन किस मेजबान में होता है? मच्छर में होता है या फिर मनुष्य में होता है? अगर आपको ये दोनों मच्छर में कौन कौन सी प्रोसेस होती है मॉस्किटो में और ह्यूमन में कौन कौन सी प्रोसेस होती है, अगर आपको ये पता होगा ना स्टूडेंट, तो आप हंड्रेड परसेंट इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है ना। तो बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, या इनमें से कोई नहीं, या फिर मादा एनाफिलीज मच्छर में होती है, या फिर नर एनाफिलीज मच्छर में होती है, या फिर मानव में होती है। बताइए स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा मानव, यानी कि ऑप्शन फोर हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बट स्टूडेंट मैं आपको बता दूं, आपको दोनों प्रोसेस याद होना चाहिए, मॉस्किटो वाली और ह्यूमन वाली, ठीक है। अब ये क्वेश्चन इसी प्रकार से भी आ सकता था कि युग्मक जो गैमेट होती है वो कहाँ पर बनता है, ह्यूमन में या फिर मॉस्किटो में, तो बनता है मॉस्किटो में, ठीक है। और हाँ स्टूडेंट, ये क्वेश्चन एक तरीके से और बन सकता था कि फर्टिलाइजेशन की जो प्रोसेस होती है निषेचन की, वो किसमें संपन्न होती है, डन होती है, ह्यूमन में या फिर मॉस्किटो में। सो स्टूडेंट वो होती है मॉस्किटो में, ठीक, ठीक है ना। स्पोरोजोइट से लेकर जहाँ तक उसके ओकाइनेट्स बनते हैं वो सारी प्रोसेस आपको पता हुआ होना चाहिए। आपकी हेल्प के लिए मैं एक डायग्राम आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ जिससे कि आप याद रख सको, ठीक है ना। जैसा कि स्टूडेंट आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, cycle in mosquito, cycle in human, ये दो स्टेज है, right side and left side, ये दोनों आपको पता हुआ होना चाहिए। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो समझने के लिए, ठीक है ना। इसके थ्रू आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the substance to be added to the blood sample drawn from the patient for analysis of blood corpuscles and plasma it. रक्त कणिकाओं और प्लाज्मा के विश्लेषण हेतु रोगी से निकाले गए रक्त के नमूने में जोड़ा जाने वाला पदार्थ कौन सा है? Option A heparin, option B sodium oxalate, option C बर्फ का टुकड़ा, option four calcium carbonate. Student बर्फ का टुकड़ा तो हो ही नहीं सकता, इसको तो आप कट कर सकते हो, ठीक है ना। और इसके बाद तीन ऑप्शन बचे हुए उनमें से आपको सिलेक्ट करना है। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन होगा हिपेरिन। स्टूडेंट हिपेरिन जो होता है वो ब्लड क्लोटिंग नहीं होने देता है, ठीक है ना। तो आपको ये भी पता रखना है।
बहुत सी जगह यूज किया जाता है इसका, ताकि क्लोटिंग होने से बच जाए। स्टूडेंट मैं जो कहता हूँ ना कि आपको वन ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो वो सही हो या गलत, वो वन ऑप्शन आपको सिलेक्ट अपने माइंड में करना होता है। उसके बाद जो मैं इसका आंसर बताता हूँ ना, तो उससे कंपेरिजन कर लिया करो कि हमने जो आंसर बताया था वो सही था या फिर गलत था। अगर गलत था तो उसको गलती रहने दिया करो, एक पेज पे लिख लिया करो। फिर जब इसके कंप्लीट हो जाएंगे तो एनालिसिस किया करो कि कितने हमने सही किए, कितने हमने गलत किए। एक प्रकार से टेस्ट भी होता रहेगा, प्रैक्टिस भी होती रहेगी और question pepper भी होता रहेगा। इतने सारे काम एक साथ होते रहेंगे, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the divalent metal cation essential for DNA polymerase to be function it. DNA polymerase के कार्यात्मक होने के लिए आवश्यक द्विसंयोजी धातु धनायन है, ठीक है ना। तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आपको वन ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो डीएनए पॉलीमरेज के कार्यात्मक होने के लिए आवश्यक द्विसंयोजी धातु है, आवश्यक है, असेंशियल है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। और हाँ स्टूडेंट, अगर आपके कम नंबर आए ना पूरे, अगर ये पंद्रह क्वेश्चन है टोटल, इसमें से अगर आपके टेन नंबर भी आ रहे हैं तो आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, उन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिए आप, उसमें आपका फ़ायदा है। नहीं तो एंट्रेंस एग्जाम में कितने सारे कंपटीटर आपके साथ बैठने वाले हैं, उसका थोड़ा ध्यान रखना है आपको। और जितनी प्रैक्टिस क्वेश्चन करोगे, और मैं करवा भी रहा हूँ बट आप कर नहीं रहे हो, बहुत कम व्यू देखने को मिल रहा है। मेरा जो दूसरा चैनल है जेकलोन जॉब, वहाँ पर मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन करवा रहा हूँ और उसका लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। मैं मेहनत इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपका प्रे एग्जाम में सिलेक्शन हो जाए और आपका कॉलेज मिल जाए और आपका फ्यूचर सिक्योर रहे, कैरियर बन जाए आपका। मेहनत तभी के रंग लाएगी, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन दिए हुए, एक ऑप्शन कोई सा भी सिलेक्ट कर लो, आपको जो लग रहा हो, पता नहीं हो फिर भी वन ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लो, ठीक है ना। सो स्टूडेंट इसका राइट ऑप्शन होगा मैग्नीशियम, थर्ड हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। यही एसेंशियल होती है पॉलीमरेज में। स्टूडेंट आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ज़्यादातर जो क्वेश्चन है हमारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ से आए हुए हैं, ज़्यादातर ट्वेल्थ से हैं। तो मैं आपको प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पर मैं अच्छे से प्रैक्टिस करा रहा हूँ। और मेरा जो जेकलोन जॉब चैनल है वहाँ पर रोजाना आपको वीडियो मिल ही रहे होंगे, ठीक है। अगर आपने मेरा जेकलोन जॉब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको भी कर लीजिए, वहाँ पर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलते रहेंगे, ठीक है ना, ताकि दुगने चैनल से आपको दुगना फ़ायदा मिल सके और आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। तो जेकलोन जॉब चैनल या तो आप यूट्यूब पर सर्च कर लो या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, excessive production of testosterone before the age of ten lead to a condition called. दस वर्ष की आयु से पहले शरीर में टेस्टोस्टेरोन का अत्यधिक उत्पादन एक स्थिति उत्पन्न करता है, उसे क्या कहा जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से आपको वन ऑप्शन सेलेक्ट करना है।
चार ऑप्शन को अच्छे से पढ़ लीजिए पहले, ठीक है ना। अच्छे से पढ़ के आपको जवाब देना है, कोई लापरवाही नहीं करनी है। और इजी क्वेश्चन को तो और अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि इजी क्वेश्चन में अक्सर स्टूडेंट गलतियां करते हैं, वो एक्साइटेड हो जाते हैं कि हाँ ये तो हमको ही आ रहा है, किसी और को नहीं आ रहा है, तो ऐसे में आके उसको गलती कर देते हैं, जबकि उन्होंने पढ़ा हुआ है सब कुछ, फिर भी वो गलती करके आ जाता है। होता है अक्सर ऐसा। तो आपको अच्छे से समझना है क्वेश्चन को, उसके बाद ही आंसर देना है, ठीक है ना। तो जितना हो सके पहले समझ लीजिए। अगर जिनका ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम है उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर एक बार क्लिक कर दिया तो दोबारा तीन बार भी आप क्लिक कर सकते हो, बट ऑफलाइन वाले में ये फैसिलिटी नहीं होती है, ठीक है ना। आई होप स्टूडेंट आपने वन ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। सीधा सा क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन होगा थर्ड, यानी कि प्रीकॉशियस प्यूबर्टी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। सो स्टूडेंट ये था हमारा जूलॉजी का old question paper, part first हुआ है, अभी कंप्लीट नहीं है, पूरे थर्टी क्वेश्चन है, तीस क्वेश्चन है, ठीक है ना। पार्ट सेकंड में हम पंद्रह से तीस के बारे में डिस्कस करेंगे। और आपको अगर पीडीएफ लिंक चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो, डिमांड कर सकते हो, ठीक है ना। और मेरा जो दूसरा चैनल है जैकलोन जॉब, वहाँ पर जाकर आप प्रैक्टिस क्वेश्चन करते रहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है ना। तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। और क्वेश्चन इसी प्रकार से आएंगे जैसा कि आपने भी पढ़े हुए हैं, ये ओल्ड question paper solve किया हुआ है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं ट्वेल्थ बेस पे, थोड़ा सा दिमाग लगाने वाली बात होती है। सो स्टूडेंट यहाँ पर हमने पंद्रह क्वेश्चन सोल्व किए, इनमें से कोई किसी पर भी डाउट हो, कोई समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट कर सकते हो किसी भी चीज़ को लेकर, कोई भी समस्या को लेकर। हर समस्या का समाधान SCIENCE MKS चैनल करेगा।